अस्सलाम student. Factor affecting on the adsorption adsorption phenomena के ऊपर कौन कौन सी चीज़ें डिपेंड करती हैं, कौन कौन से फैक्टर उसके ऊपर इफेक्ट करते हैं। Number one, nature of the adsorbent. Adsorbent की नेचर क्या है, और जो adsorbent की नेचर है this is the directly proportion proportional to the surface area, यानी कि जो सरफेस एरिया है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि एड्जॉर्प्शन कितनी होगी। ठीक है, तो जैसे देखिए हमारे पास जो सिलिका जेल है उसके अंदर एक गुड सरफेस एरिया है, लेकिन उसके कंपैरेटिव अगर आप देखें कोई और साल्ट देखें तो उसका सरफेस एरिया अगर कम है तो उसके ऊपर एड्जॉर्प्शन भी कम होगी। ठीक है, तो जो नेचर ऑफ the adsorbent है वो डिपेंड करेगी सरफेस एरिया के ऊपर। Number two, nature of the adsorbate, और जो एड्जॉर्बेट होता है अमूमन ये गैस फेज में होता है। ठीक है, और ये गैस कौन सी होती है, that will be easily liquefiable. ठीक है, तो हमारे पास नंबर एक तो ये है adsorbent, नंबर टू है एड्जॉर्बेट, और एड्जॉर्बेट जो है अमूमन वो गैस होती है, और गैस कौन सी हो गई जो इजीली लिक्विफाइएबल होगी, जो इजीली लिक्विड में कन्वर्ट हो सके। ठीक है, तो ये हो गया। नंबर तीन क्या है, टेम्परेचर का इफेक्ट, और नंबर चार क्या है, प्रेशर का इफेक्ट। ये टेम्परेचर और प्रेशर का इफेक्ट जो है इसको हम जरा डिटेल से पढ़ेंगे। ठीक है, temperature of the surface, temperature का इफेक्ट इसको देखते हैं। एड्जॉर्प्शन हमें पता है कि ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, और अकॉर्डिंग टू ली चैटलियर प्रिंसिपल ये जो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है एड्जॉर्प्शन के लिए, ये लो टेम्परेचर के लिए तो बहुत ज़्यादा फेवरेबल है। जैसे ही टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से जो एड्जॉर्प्शन है वो डिक्रीज हो जाती है। ठीक है, टेम्परेचर इंक्रीज करने से एड्जॉर्प्शन डिक्रीज हो जाती है। हम जब यहाँ पर टेम्परेचर की बात कर रहे हैं तो एक चीज है कि प्रेशर, वो प्रेशर यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है, और अगर हम प्रेशर की बात कर रहे होंगे तो फिर हमारे पास जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट होगा। यानी कि टेम्परेचर और प्रेशर में से कोई एक फैक्टर आपने कांस्टेंट कंसीडर करना होगा। ठीक है, फिर आप उसकी एड्जॉर्प्शन का उसके साथ जो रेट है उसको कैलकुलेट करेंगे। तो पढ़ लेते हैं इसको। Adsorption is an exothermic process, this is an exothermic process Uh, this is an exothermic process. As temperature increase from 193 Kelvin to 273 Kelvin at constant pressure, the volume of the gas adsorbed decrease from V3 to V2. यानी कि उसका जो वॉल्यूम है वो पहले से कम हो जाता है, वॉल्यूम डिक्रीज हो जाता है। तो अब हम एक जो isotherm है उसको ज़रा डिस्कस करने वाले हैं, और वो isotherm कौन सा है? वो है हमारे पास isotherm Freundlich का। Freundlich का जो isotherm है, इस आइसो का मतलब क्या होता है? सेम, थर्मिन होता है टेम्परेचर, ठीक है। जब वो फैक्टर, जब वहां पर टेम्परेचर कांस्टेंट रहे। The extent of the adsorption of the gas per unit mass of the adsorbent depends upon the pressure of the gas. Isotherm, temperature constant, temperature same, it's mean कि जो हम अब फैक्टर डिस्कस कर रहे हैं वो between the adsorption and between and versus the pressure उसको कैलकुलेट कर रहे हैं। तो वो कहता है कि जो adsorption की क्वांटिटी है, एक्सटेंट है, वो डिपेंड करती है प्रेशर के ऊपर। Mean by increasing the pressure directly adsorption increased. After some time, कुछ टाइम के बाद adsorption will be stop. Even you apply very high pressure, अगर आप बहुत ज्यादा हाई प्रेशर भी उसको अप्लाई कर दें, it mean surface area does not remain empty. अब यहाँ पर ये है इस Freundlich के जो isotherm था, जो Freundlich Freundlich का आइडिया था वो क्या था? उसने कहा था कि जो गैसेस की adsorption है वो डिपेंड करती है adsorption उनकी प्रेशर के ऊपर, ठीक है, प्रेशर के ऊपर डिपेंड करती है। लेकिन वो प्रेशर के साथ जितना प्रेशर ज्यादा होगा adsorption उतनी ज्यादा होगी, पर ये ऐसा नहीं है फॉर एवर होगा। लेकिन एक स्टेज ऐसी आएगी जब आप जितना मर्जी उसको उसके बाद प्रेशर अप्लाई करें तो adsorption उसके बाद इंक्रीज नहीं करती, adsorption वहां पे स्टॉप कर जाती है। रीजन क्या है? Adsorption जो है वो जिस तरह प्रेशर के ऊपर डिपेंड कर रही है, सिमिलरली जो दूसरा फैक्टर है उसके पास जिसके ऊपर उसे डिपेंड करना है वो दूसरा फैक्टर है बेटा जी उसके पास, उसको कहते हैं सरफेस एरिया। जब उसके पास सरफेस एरिया ही फिनिश हो गया, सरफेस एरिया ही ना बचा, तो फिर बेटा जी adsorption कहां पर होगी? यानी कि साइट्स का अवेलेबल होना एक फंडामेंटल कंडीशन होता है। अब यहां पर आ, हम ये देखें X by M is directly proportional to the pressure. This X by M क्या है? This is the extent of the adsorption. X by M is the extent of the adsorption, amount of the adsorption भी इसको कहते हैं। एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन कह लें या अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन हम कह लेते हैं इसको। और ये डिपेंड करती है किसके ऊपर? प्रेशर के ऊपर। लेट्स सपोज कि हमारे पास ये वाली जो है ये एक सरफेस है और इस सरफेस के ऊपर ये वाले जो हैं हमारे पास ये जो डॉट बने हुए हैं ये एड्सॉर्बेट हैं। तो ये जो एड्सॉर्बेट हैं ये एक्स हैं, ठीक है। Extent is equal to the X, extent of the adsorption वो क्या है? एक्स है। और एड्सॉर्प्शन किसकी है? जो एड्सॉर्ब मटेरियल उसके ऊपर एड्सॉर्ब हो रहा है, जो एड्सॉर्बेट मटेरियल उसके ऊपर एड्सॉर्ब हो रहा है। एम क्या है? दिस इज द मैस, यानी कि ये जो एक्स बाई एम है this is the ratio of the extent of adsorbate over adsorbent mass, यानी कि इस चीज का मैस, ये जो नीचे है इसका मैस और इसका क्या है? अमाउंट। एक्स क्या है? ये वाले जो डॉट बने हुए हैं ये एक्स, ये वाले अमाउंट है जिनको हम एड्सॉर्बेट कहते हैं, ठीक है, जो एड्सॉर्ब हुए हैं और ये जिसके ऊपर एड्सॉर्ब हुए हैं ये उसका मैस है। ठीक हो गया जी। तो हमारे पास ये है जी extent of adsorption divided by mass of the adsorbate, this is the amount of the adsorption. तो हमारे पास कितनी अमाउंट एड्सॉर्ब होगी ये डिपेंड करेगी कि अमाउंट एड्सॉर्ब कितनी हुई है और जिसके ऊपर एड्सॉर्ब हुई है उसका मैस कितना है, ठीक है। और ये is equal to the pressure, जितना उसके ऊपर आपने प्रेशर अप्लाई किया। It's mean in this process temperature is the constant. हमने टेम्परेचर की कहीं बात नहीं की, इट्स मीन टेम्परेचर क्या है वो कांस्टेंट है, वो चेंज नहीं होता, ठीक है। तो, तो यहाँ से अगर इन शॉर्ट हम मैं आपको यूं कहूं कि Freundlich का जो isotherm है वो है क्या, इन शॉर्ट मैं उसको एक्सप्लेन करने लगा हूं। वो ये है एड्सॉर्प्शन का, Freundlich का जो isotherm है वो ये कहता है कि जो प्रेशर है ना, प्रेशर वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एड्सॉर्प्शन के, ठीक है, एक्सटेंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन के। और जो extent of the adsorption is divided by M, वो एम क्या है उसका मैस है। और हमें तो ये चाहिए ना कि अमाउंट कितनी एड्सॉर्ब हुई है, और ये रेशो होती है between the extent of the adsorption and mass of the adsorbate, इसके ये बराबर होती है। तो यानी कि कितनी अमाउंट एड्सॉर्ब हुई ये कैलकुलेट करते हैं Freundlich के isotherm से।
Now we draw the graph, graphical explanation. We draw the graph between the extent of adsorption and pressure of the gas at constant temperature. ठीक है, अब हम यहाँ पर इसको डिस्कस करते हैं जी। हमारे पास ये क्या है, एक्स बाई एम है, यानी कि ये है amount of the adsorption on Y axis, और ऑन एक्स एक्सिस हमारे पास क्या है, प्रेशर है। एट इनिशियली हमारे पास जो प्रेशर और अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन जीरो थी। फिर हम ये देखते हैं कि प्रेशर इंक्रीज होता है और प्रेशर इंक्रीज होने के साथ साथ जैसे जैसे ये प्रेशर इंक्रीज होता है वैसे वैसे जो अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन है वो भी बेटा जी देखें कि इंक्रीज करती जाती है। अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन भी इसके साथ साथ इंक्रीज करती जाएगी। और फिर हम यहाँ पर देखें तो प्रेशर का इंक्रीज हो गया और प्रेशर इंक्रीज होके एक्स वाई एम भी उसके साथ साथ वैसे इंक्रीज होती जाती है। लेकिन फिर हम एक और इसकी स्टेज देखते हैं और वो स्टेज कौन सी है, वो स्टेज है इसकी ये वाली। ये कौन सी स्टेज है, ये वो वाली स्टेज है जब हमारे पास ये जो एक्स बाई एम है ये कांस्टेंट हो जाता है और प्रेशर क्या है, प्रेशर तो ग्रेजुअली हमारे पास देखें कि ये इंक्रीज करता जाता है, प्रेशर इंक्रीज करता जाएगा, लेकिन जो अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन है ये वाली जो येलो कलर में मैंने की है ये कांस्टेंट हो जाएगी। तो ये ग्राफ इनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देता है। अगर हम देखें तो मैंने इन तीन कलर से इस ग्राफ को शो किया है, एक येलो से, दूसरा ये वाला रेड से और तीसरा ये वाला ग्रीन से। ग्रीन क्या है, इनिशियल हमारे पास स्टेज है जब प्रेशर हम उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं और प्रेशर अप्लाई हो रहा है तो देन उसकी वैल्यू क्या है, पी प्राइम है या पी वन है। उसके बाद एक स्टेज आती है जो उसके इन बिटवीन होती है, इंटरमीडिएट होती है। जब प्रेशर उसके ऊपर अप्लाई हो रहा है तो कौन सी अमाउंट उसके ऊपर एड्सॉर्प्शन हो रही है, वन बाई एन प्रेशर की जो अमाउंट है उसके ऊपर जो अप्लाई हो रही है। और फिर ए आफ्टर सम टाइम जब जो एक्स बाई एम है वो कांस्टेंट हो गई, इट्स मीन के जो प्रेशर का इफेक्ट है वो जीरो हो गया, तो यहाँ पर पी, अ, रेज पावर जीरो हो जाता है। तो surface area decrease, uh, surface area decrease so it becomes the constant. जैसे जैसे सरफेस एरिया कम हुआ, प्रेशर चाहे जितना भी आपने अप्लाई किया उसका असर कोई नहीं होगा। जब उसका असर कोई नहीं होगा तो हमारे पास जो ओवरऑल प्रेशर है वो पी हमने जीरो कांस्टेंट कर लिया, यानी कि उसको हमने कहा कि ये अब कांस्टेंट हो गया है। क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया ही कम हो गया है। तो हमारे पास क्या है एक्चुअली, यहाँ पर आ जाएं इधर, तो हमारे पास है जी amount of the adsorption is directly proportional to the P, this is the pressure. और इनिशियली क्या है हमारे पास, at initial stage, initial stage ये है कि amount of the adsorption is directly proportional to the P prime. और फाइनली क्या होगा कि जो अमाउंट ऑफ द एड्सॉर्प्शन वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गई पी जीरो के। पी वन इनिशियली था और फाइनली क्या हुआ, ये उसकी फाइनल फॉर्म है ये वाली।
तो इस फाइनल फॉर्म में ये वाली क्या है, ये जो येलो में यहाँ पर ये है जी फाइनल फॉर्म, ये क्या है इसकी इनिशियल फॉर्म, ये है इसकी बेटा जी इनिशियल फॉर्म, ये है जी इनिशियली और ये है फाइनली, और ये क्या है इसका इन बिटवीन है, तो ये इसका इन बिटवीन पोर्शन है, और जो इन बिटवीन वाला है उसको आप इंटरमीडिएट कहें या इन बिटवीन कहें तो एक ही बात है, ठीक है। तो तीन हमारे पास ये वाले पोर्शन बन गए। तो फाइनली जो है हमारे पास फाइनल के अंदर पी जीरो है, इनिशियली पी प्राइम है और इंटरमीडिएट के अंदर पी वन, अ, बाई एन है। तो P is the saturation pressure, हम इसको क्या कहते हैं, सैचुरेशन हो गई है। सैचुरेशन मीन फर्दर उसमें किसी भी चीज़ की जो एड्जॉर्पेशन है वो एंड हो जाता है, उसको हम सैचुरेशन कहते हैं। ठीक हो गया जी। और ये क्या है इंटरमीडिएट प्रेशर, और पी वन क्या है हमारे पास इनिशियल प्रेशर है। तो अब यहाँ पर देखें at, at P zero adsorption, uh, adsorption is equal to the desorption, ठीक है। यानी कि क्या हुआ, जितने एड्जॉर्पेशन प्रेशर जो है सरफेस एरिया खत्म हो गया, अगर एड्जॉर्पेशन हो भी रही है तो जितनी एड्जॉर्पेशन हो रही है उसके बराबर ही डिसॉर्पेशन हो रही है। एड्जॉर्पेशन क्या होता है, amount of the gas adsorb, और डिसॉर्पेशन क्या होता है, जो गैस मालिक्यूल उससे <coughs> छोड़कर जा रहे हैं, डिसॉर्ब हो रहे हैं। इस पॉइंट के ऊपर क्या होता है, at this point adsorption becomes the constant every through the pressure is initial, this is called the saturation state. यानी कि जब प्रेशर अप्लाई करने से कोई न्यू एड्जॉर्पेशन नहीं होती तो उस स्टेज को एड्जॉर्पेशन स्टेट कहते हैं। Initially pressure is very low and graph almost straight line. अ, हमारे पास, अ, जो है इनिशियली प्रेशर इज लो, ये वाला देखें pressure is low and graph almost straight line, ये इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ बन जाता है, ठीक है। तो x by m is directly proportional to the P, x by m is equal to the K P, K is the constant. तो x by m हमारा किधर है, y axis के ऊपर, p किधर है हमारे पास, अ, p किधर है x axis के ऊपर, k क्या है हमारे पास, ये स्लोप है, अ, हमारे, अ, जो हम अभी मैं आपको ड्रा करके वहां पे दिखाता हूँ। तो हमारे पास अगर एक इक्वेशन देखें तो x by m is equal to the K P और y is equal to the, uh, M x, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर टू बन गई। At high pre-, uh, at high pressure graph, uh, is parallel to the x axis. तो एट हाई प्रेशर हमारे पास जो ग्राफ है वो पैरेलल हो जाता है एक्स एक्सिस के। मैं यहाँ पर इसको ड्रा कर लेता हूँ क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी नेक्स्ट भी। ये पोर्शन, ये पोर्शन, ये वाला पोर्शन। अब देखें ये हमारे पास क्या है जो उसकी फाइनल कंडीशन है, ये इसका इंटरमीडिएट है, ये इसका इनिशियल है। इनिशियली, इनिशियल, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट, ये है हमारे पास फाइनल। ठीक हो गया बेटे। अब हम यहाँ से मैं पूरा ग्राफ ड्रा कर लूँ ताकि आपको मैं समझा सकूँ कुछ। ये हमारे पास ऑन दिस एक्सिस, चलें जी, तो ये मुख्तलिफ हमारे पास ये हो गई। अब हम ज़रा इनको भी मैं ड्रा कर लूँ।
लो जी, अब ये ग्राफ हमारे पास अवेलेबल है, इसको मैं ज़रा आपको समझाऊंगा इसके साथ साथ। जनाब x by m is directly proportional to the P। ये कौन सा P है? ये वो वाला P है आपके पास जो इनिशियल था, यहाँ पर ये वाला P exist करता है, यानी कि P1 कह लें इसको, ठीक हो गया। और यहाँ पर हमारे पास जो दूसरा एग्जिस्ट करता है इसको P0 कह देते हैं, P0, और ये हमारे पास इन बिटवीन वाला है। This is the x by m, this is the हमारे पास प्रेशर, जो प्रेशर उसके ऊपर अप्लाई कर रहे हैं। तो ये x by m हमारे पास y axis के ऊपर यहाँ पर होता है और ये p इधर x axis के ऊपर, और ये k क्या है, ये हमारे पास यहाँ पर जो स्लोप बनती है ये ट्राई एंगल इस तरीके से, ठीक है, ये हमारे पास इसका k है, ठीक है। सिमिलरली ये इसका k है, ठीक है। तो ये तो वैसे ही ज़ीरो हो गया, तो ये k क्या है एक्चुअली, ये k इसकी स्लोप है, ठीक है। At high pressure graph is parallel to the x axis, जब प्रेशर हाई होता है तो graph is parallel to the x axis, जिसको हम कहते हैं कि Adsorption और डिसॉर्प्शन बराबर हो जाती है। पी नॉट का मतलब है या पी ज़ीरो का कि उसके ऊपर प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा। तो हाई प्रेशर के ऊपर हमारे पास होगा x by m is equal to the K P prime, और लो प्रेशर के ऊपर हमारे पास होगा बेटा जी x by m, x by m is equal to the K P, यानी कि ये दो होगी हमारे पास, एक ये वाली और दूसरी हमारे पास ये इक्वेशन नंबर तीन हो गई। So x by m is the constant. Constant क्या है? प्रेशर। हम कहते हैं जी प्रेशर जो है वो चेंज नहीं होता, तो प्रेशर क्या है? कांस्टेंट है, ठीक हो गया। अब देखें जी इंटरमीडिएट की बात करते हैं। इन इंटरमीडिएट ये वाला जो यहाँ पर प्रेशर अप्लाई हो रहा है ये ना तो इनिशियल है ना ही फाइनल है, बल्कि क्या इन बिटवीन है, ये वन बाई एन है। टोटल अमाउंट कितनी है? वन, और उसके ऊपर जितनी यहाँ पर अप्लाई हो रही है वो क्या है, उसकी एन अमाउंट है। Here it becomes the polynomial function of the degree 1 by n, x by m will depends upon the, uh, uh, power if the pressure which will lies between 0 to 1. X by m is equal to the k p raised power 1 by n. ये इंटरमीडिएट के लिए इक्वेशन हो गई जिसको हम इक्वेशन नंबर 5 कह रहे हैं। Where n is the any whole number which depends upon the nature of the adsorbent and adsorbent. At high pressure ये वाली सिचुएशन हो गई, यानी कि x by m is equal to the k p prime, और 1 बाई एन यहाँ पर हाई प्रेशर के ऊपर क्या हो जाएगा? 0, N क्या है, इनफाइनाइट है यहाँ पर। तो लो प्रेशर के ऊपर हम, जब लो प्रेशर है तो P वन है, तो one by N is equal to the one, तो N is equal to the one है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो ओवरऑल वैल्यू आएगी वो वन से लेके एन और एन से लेके इनफाइनाइट इन्फिनिटी तक एग्जिस्ट करेगी। In general x by m is equal to the K P prime one by N. Initially N is the one और फाइनली एन क्या है वो इनफाइनाइट है। तो एक्स बाई एम क्या है is equal to the K, जो वो क्या है कांस्टेंट है के पी। तो यहाँ पर देखें verification of the Freundlich adsorption isotherm, यहाँ पर हम उसकी वेरिफिकेशन कर रहे हैं। As we know x by m initially intermediately directly proportional to the P one by N, K is equal to the x by m is equal to the K P raise power one by N. Taking log on both side, हम दोनों साइडों के ऊपर उसका लॉग ले लेते हैं। जब लॉग लेते हैं दोनों साइडों के ऊपर तो हमारे पास जब लॉग लेंगे तो होगा क्या कि ये log x by m is equal to the उस ये जो इक्वेशन है इसका लॉग ले रहे हैं, log x by m, इसका अलग लॉग आ गया, इसका अलग से लॉग आ गया, यानी कि log p raise power one by n हो गया। तो यहाँ से इक्वेशन नंबर एट को देखें, log x by m log k जो इसकी पावर है वो नीचे उसके बेस में आ जाएगी, तो लॉग पी बन गया हमारे पास। तो इक्वेशन नंबर थ्री हमारे पास क्या थी, y is equal to the c plus m x थी। तो ये उसकी जो हमारे पास y एक्सिस के ऊपर क्या आ जाएगा, log x by m आ जाएगा। c क्या है उसकी log k, जिसको हम स्लोप कहते हैं, और ये उसका मैस जो है वो one by n log p आ जाएगा। तो ये हमारे पास उसकी जो एक्सप्लेनेशन है, वेरिफिकेशन है उसकी फ्रेंडले की। तो ये इसका isotherm है बेटा, इसको गौर से पढ़ लीजिएगा, अगर कोई बात समझ ना आए तो आप मुझसे ज़रूर डिस्कस कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लैंगम्यूर की बात करेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।